Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज जो Chapter का मैं क्विक रिवीजन यानी कि कंप्लीट Chapter Revision लेकर आई हूँ वो हमारी class 10th के Hindi course a की बुक है kshitij भाग 2, उसका अध्याय है 15, Stri Shiksha Ke Virodhi कुकृत्यों का खंडन। तो ये पार्ट क्या है, इस पार्ट को हम पहले डिटेल में समझ चुके हैं, ncert सॉल्यूशंस कर चुके हैं, तो डिटेल एक्सप्लेनेशन आप वहां से देख सकते हैं। यहाँ पर हम फटाफट Chapter को समझेंगे। इस Chapter में जो लोग मानते हैं कि स्त्री को शिक्षित नहीं होना चाहिए, क्यों? क्योंकि अगर वो शिक्षित हो जाएगी तो वो घर के बाहर कार्य करेगी, घर के कामों पर ध्यान नहीं देगी, वो हमारे दबाव में नहीं रहेगी, अर्थात हम उसका शोषण नहीं कर पाएंगे, उस पर अत्याचार नहीं कर पाएंगे, अपनी मनमर्जी से उसके ऊपर शासन नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए स्त्री को शिक्षित नहीं होना चाहिए। और दूसरा है कुकृत्यों का खंडन। इस अपनी इस विचारधारा को कायम रखने के लिए बहुत तरह तरह की चीजों को अपनाया जाता है, तो वो कुकृत्य है यानी कि गलत कार्य हैं, उन सभी का खंडन यहाँ पर लेखक ने इस पार्ट में किया है। तो लेखक ने यहाँ पर बहुत सारी चीजें प्राचीन काल से भी हमें रिलेट किया है कि प्राचीन काल में भी माना जाता था कि स्त्री शिक्षित नहीं होती है, तो वो भी चीजें हमें समझाई हैं, भाषाओं के ज्ञान के बारे में हमें समझाया है। तो चलिए इस पार्ट को पढ़ते हैं, तो ये पार्ट हमें फटाफट समझ में आ जाएगा। फिर से बोल रही हूँ, ये सिर्फ एक रिवीजन है, इससे पहले आप डिटेल एक्सप्लेनेशन जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहां पर हर एक चीज को बारीकी से आपको समझाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पाठ में लेखक ने Stri Shiksha के महत्व को प्रसारित करते हुए उन विचारों का खंडन किया है जो आज भी ऐसे पढ़े लिखे लोग समाज में जो स्त्रियों का पढ़ना गृह सुख के नाश का कारण समझते हैं। कहने का तात्पर्य है कि यहाँ पर उन्होंने Stri Shiksha का समर्थन किया है और उन लोगों का खंडन किया है जो ये कहते हैं कि अगर स्त्रियां पढ़ जाएंगी, अगर वो पढ़ने लिखने लगेंगी तो घर का जो सुख है वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा। तो इस चीज का उन्होंने खंडन किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। और ये चीज तो आज आज आप लोग भी बहुत ही आपने आसपास देख रहे हैं, बहुत से परिवार ऐसे हैं जहां पर जो लेडी है वो वर्किंग में रहती है, घर शांति में है, बहुत सुचारू ढंग से चलता है, हर एक चीज बढ़िया से रहती है, कोई दिक्कत नहीं आती। तो ये विचार जिन लोगों का था कि Stri Shiksha यानी कि स्त्री का शिक्षित हो जाना गृह सुख का नाश है, तो ये बिल्कुल गलत है। आजकल हम देखते हैं हर स्त्री पढ़ी लिखी है। विद्वानों द्वारा दिए गए तर्क इस तरह के होते हैं। संस्कृत के नाटकों में पढ़ी लिखी या कुलीन स्त्रियों को गंवारों की भाषा का प्रयोग करते दिखाया गया। शकुंतला का उदाहरण एक गंवार के रूप में दिया गया जिसे दुष्यंत को कठोर शब्द कहे। जिस भाषा में शकुंतला ने श्लोक ने श्लोक कहे वो गंवारों की भाषा थी। अब यहाँ पर जो हमारे सामने उन्होंने एक उदाहरण रखा। उनका कहने का मतलब था कि जो पूरा प्राचीन समय में जो स्त्रियां थी वो पढ़ी लिखी नहीं थी, अर्थात गंवार थी। तो अब ये गंवार का उन्होंने कैसे उदाहरण दिया? पहले क्या है, संस्कृत और प्राकृत दो भाषाएं चलती थी। संस्कृत पढ़े लिखे विद्वानों की भाषाओं को माना जाता था, जबकि प्राकृत आम बोलचाल की भाषा थी, जिसमें संस्कृत होता था लेकिन इतना शुद्ध रूप में नहीं होता था जितना कि पहले मतलब जो संस्कृत मूल रूप में इस्तेमाल किया जाता था। तो प्राकृत भाषा जो है वो गंवारों की भाषा बता दी गई। तो यहां पर उन्होंने बताया कि शकुंतला जो हमारे, हमने क्या कहते हैं, अभिज्ञान शकुंतला आपने पढ़ी होगी, तो आपने सुना होगा, नहीं पढ़ा तो उसमें जब शकुंतला जो है वो दुष्यंत को बातें सुनाती है तो वो प्राकृत भाषा में उन्होंने बताया, नाटकों में उल्लेख है। तो सभी उन्होंने बोला कि ये गंवार थी इसीलिए इसने प्राकृत भाषा का इस्तेमाल किया। साथ ही शकुंतला के श्लोक, उसने जितने भी श्लोक बोले वो सभी प्राकृत भाषा में थे। ऐसा किसका मानना है? विद्वानों द्वारा दिए गए तर्क की जो है स्त्रियां पढ़ी लिखी नहीं थी। इन सब बातों का खंडन करते हुए लेखक कहते हैं कि क्या कोई सुशिक्षित नारी प्राकृत नहीं बोल सकती? बुद्ध से लेकर महावीर तक ने अपने उपदेश प्राकृत भाषा में ही दिए हैं, तो क्या वो गंवार थे? लेखक कहते हैं कि हिंदी बंगला भाषाएं आजकल भी प्राकृत हैं। तो अब कहने का तात्पर्य यहां पर है कि जो लोग बोलते हैं कि प्राकृत भाषा गंवारों की भाषा है, इस बात का खंडन लेखक ने किया। तो इसके लिए लेखक ने क्या तर्क दिया? उनका कहने का तर्क ये था कि भगवान बुद्ध, उन्होंने जब अपने उपदेश दिए तो वो प्राकृत भाषा में थे, तो क्या भगवान बुद्ध जो है वो गंवार थे? क्या वो पढ़े लिखे नहीं थे? क्या वो संस्कृत नहीं जानते थे? तो ये कहना गलत है कि पढ़ी लिखी स्त्री जो है वो प्राकृत नहीं बोल सकती। पढ़ी लिखी स्त्री भी भाई वो संस्कृत भी बोल लेगी, प्राकृत भी बोल देगी, किसने ये बोला? अब हम ये चीज हम बोल दें कि भाई हम पढ़े लिखे हैं तो हम हिंदी नहीं बोल सकते, अंग्रेजी बोलेंगे, तो ये तो गलत चीज हो जाएगी ना। भाई हिंदी भी हमारी भाषा है, अंग्रेजी हम जानते हैं, पढ़ लिख चुके हैं, समझते हैं। तो यहाँ पर इस चीज का तर्क देना गलत है, ये चीज उन्होंने हमें यहाँ लेखक ने बताई कि जरूरी नहीं है कि अगर स्त्री पढ़ी लिखी है तो वो प्राकृत नहीं बोल सकती। जबकि आज हम ये देख रहे हैं हिंदी और बंगला भाषाएं आज भी प्राकृत भाषाएं। अब ये प्राकृत भाषा क्या होती है? जो संस्कृत समावेश के साथ नई भाषा, जो इजी में, भाई संस्कृत बहुत टफ है, हम उसे नॉर्मल बोलचाल की भाषा में नहीं ला सकते थे। तो अब क्या हुआ कि भाई हमें नॉर्मल बोलचाल की एक सरल भाषा चाहिए थी, तो धीरे धीरे संस्कृत को ही थोड़ा इजी वे में करते चले गए। संस्कृत का जन्म कहाँ, सॉरी हिंदी का जन्म कहाँ, संस्कृत से हुआ है। तो वो क्या हुआ, धीरे धीरे आम बोलचाल की भाषा में आती चलेगी। तो बांग्ला भी, आप हिंदी भी लोगे तो ये, और संस्कृत ये देखिए सब देवनागरी लिपि में ही है, लेकिन ये हिंदी बोलने में आसान है, बंगला बोलने में आसान है, लेकिन संस्कृत हमें टफ लगती। क्यों? संस्कृत जो है वो हमारी जो मूल भाषा है और उसी से हिंदी और बांग्ला निकली है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्राकृत भाषा बोलते हैं। जिस तरह हम इस जमाने में हिंदी बांग्ला भाषाएं पढ़कर शिक्षित हो सकते हैं, उसी तरह उस जमाने में यह अधिकार प्राकृत को हासिल था। यानी कि आज हम हिंदी पढ़ते हैं, बांग्ला पढ़ते हैं तो हम शिक्षित हैं, उसी तरह प्राकृत पढ़ के भी लोग शिक्षित हो सकते थे उस समय में। फिर भी प्राकृत बोलना अनपढ़ होने का सबूत है, ये बात नहीं मानी जा सकती। जिस समय नाट्य शास्त्रियों ने नाट्य संबंधी नियम बनाए थे उस समय सर्वसाधारण की भाषा संस्कृत नहीं थी, इसीलिए उन्होंने उनकी भाषा संस्कृत और अन्य लोगों को, अन्य लोगों और स्त्रियों की भाषा प्राकृत कर दिया। अब यहां पर वो एक तर्क और हमारे लेखक दे रहे हैं कि भाई नाट्य शास्त्रों में क्यों जो मेन कैरेक्टर है उनको, जो पढ़े लिखे कैरेक्टर थे उनको संस्कृत दी गई और बाकी स्त्रियों और अन्य कैरेक्टर को प्राकृत भाषा के संवाद क्यों दिए गए। तो उन्होंने बताया कि जिस समय ये नाट्य शास्त्रियों ने नाट्य लिखा, ठीक है, जितने भी नाटक लिखे उनमें क्या उस समय आप ये देखेंगे प्राकृत भी चल रही थी और संस्कृत भी चल रही थी, दोनों चल रही थी, मतलब इन दोनों ही भाषाओं को समझने वाली कम्युनिटी थी। ठीक है, जैसे आप है, आप हिंदी भी समझ लेते हो, अंग्रेजी भी समझ लेते हो, आपकी जो अपनी मदर टंग होगी बंगला है, पंजाबी है, मराठी है, आप लोग वो लोग भी समझ लेते हो, तो आप ये सारी लैंग्वेज समझ लेते हैं। तो उसी तरीके से संस्कृत भी लोग समझते थे और प्राकृत भी समझते थे। तो क्या हुआ कि जब नाट्यशास्त्र लिखा गया तो जो मेन पात्र होते थे उनको संस्कृत के संवाद दिए गए और बाकी अन्य पात्रों को प्राकृत संवाद दिए गए। अब ऐसा क्यों हुआ? ये हमारे सामाजिक ढांचे को देख के ही तो नाटक लिखे गए, क्योंकि सामाजिक ढांचे में यही होता था। ऐसा नहीं है कि वहां पर स्त्रियां अनपढ़ थी तो उन्होंने प्राकृत किया, वो भी समझती थी, जानती थी संस्कृत, ऐसा नहीं कि वो नहीं समझती थी, नहीं जानती थी या वो नहीं बोल सकती थी, लेकिन होता ना हम इजी वे में बोलना चाहते तो हमने प्राकृत आजमा ली, हम प्राकृत में बोल लेते हैं। जैसे हम भाषाएं बहुत जानते हैं, लेकिन जब आप अपने परिवार के साथ होते हो तो आपको अपनी मदर टंग मराठी, बंगला या पंजाबी बोलना ज़्यादा इजी लगता है। लेकिन जब आप अपने फ्रेंड सर्कल के साथ होते हो तो आप इंग्लिश हिंदी दोनों मिक्स बोलते हो या सिर्फ हिंदी बोलोगे, ऐसा होता है ना। तो हम जिसमें कंफर्ट होते हैं हम वो लैंग्वेज बोलते हैं। तो वही चीज़ हमें यहाँ लेखक समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि उस समय संस्कृत और प्राकृत दोनों ही भाषाओं का प्रचलन था, इसीलिए नाट्यशास्त्रियों ने दोनों ही भाषाओं का उल्लेख अपने नाट्यशास्त्र में किया है। तो ये कहना कि जो स्त्रियां थीं और अन्य पात्र थे उनको प्राकृत इसलिए दिया गया क्योंकि वो अनपढ़ थे, तो ये तर्क गलत है। स्त्रियां भी पढ़ी लिखी थीं और वो संस्कृत जानती थीं।
लेखक तर्क देते हुए कहते हैं कि शास्त्रों में बड़े बड़े विद्वानों की चर्चा मिलती है, किंतु उनके सीख सीखने संबंधी पुस्तक या पांडुलिपि नहीं मिलती। उसी प्रकार प्राचीन समय में नारी विद्यालय की जानकारी नहीं मिलती। तो इसका अर्थ यह नहीं लगा सकते कि नारियां स्त्रियां गंवार, सारी स्त्रियां गंवार थी। लेखक प्राचीन काल की अनेकानेक शिक्षित स्त्रियों जैसे शीला, विद्या के उदाहरण देते हुए इनके शिक्षित होने की बात को प्रमाणित करते हैं। तो उन्होंने बोला कि बहुत सारे विद्वान शास्त्रियों का मत है, उन्होंने देखा कि भाई उनके सीखने लायक पांडुलिपि नहीं मिली, मतलब उन्होंने जो पांडुलिपि लिखी वो हमें मिली, मगर उन्होंने ये सारी चीजें कहाँ से सीखी? भाई हम जैसे हम पुस्तक पढ़ते हैं तो हम अगर जान ले तो हम अपने आगे बहुत सारे अपने नोट्स बनाते हैं, तो हमने भी तो ये पढ़ना लिखना किसी पुस्तक से सीखा, तो जाहिर सी बात है ये पुस्तक किसी ने लिखी होगी। तो उसी तरीके से जिन विद्वानों ने ये तर्क दिया है उन्होंने ये सारी चीजें कहाँ से सीखी, उनके पांडुलिपि वो सब कहाँ है, उनके कोई दस्तावेज नहीं मिलते। उसी तरह स्त्री शिक्षा के लिए कोई विद्यालय था तो उसका भी कोई उल्लेख नहीं है। भाई इतनी पुरानी बात नहीं है तो नहीं है। भाई कहते हैं ना, जब इंसान ने लिखना शुरू किया तब से इतिहास हुआ, अब वो उस चीज का उल्लेख नहीं है, दस्तावेज जल गए, नष्ट हो गए, क्या हो गया कुछ पता नहीं है। तो ये कहना कि विद्यालय थे ही नहीं, स्त्रियां अनपढ़ थी, तो ये तर्क गलत है, ये चीजें नहीं। तो उन्होंने जो है प्राचीन काल में जो शिक्षित स्त्रियां थी, विद्या थी, शीला थी, उनके उदाहरण देकर बताए कि भाई इतनी भी तो जो शिक्षित स्त्रियां हुई, यानी कि स्त्रियां पढ़ती थी। ये तर्क गलत है कि प्राचीन समय में स्त्रियां नहीं पढ़ती थी। वे कहते हैं कि जब प्राचीन काल में स्त्रियों का नाच गान, फूल चुनने, हार बनाने की आजादी थी, तब यह मत कैसे दिया जा सकता है कि उन्हें शिक्षा नहीं दी जा सकती। मतलब उन्हें नाचने गाने हर एक काम की आजादी थी तो शिक्षा की आजादी नहीं थी, ये कहना गलत है, ऐसा हम नहीं मान सकते। लेखक कहते हैं मान लीजिए प्राचीन समय में एक भी स्त्री शिक्षक नहीं थी, सब अनपढ़ थे, उन्हें पढ़ाने की आवश्यकता ना समझी गई होगी, परंतु वर्तमान समय को देखते हुए उन्हें अवश्य शिक्षित करना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि मान लीजिए कि प्राचीन समय में स्त्रियां अशिक्षित थी, नहीं उनकी जरूरत समझी गई, लेकिन आप वर्तमान समय में देखेंगे तो स्त्रियों का पढ़ना तो अनिवार्य है ना, उनको हम अशिक्षित नहीं कर सकते। आजकल के समय की मांग है कि लड़कियों का पढ़ा लिखा होना जरूरी है, क्योंकि इस एक स्त्री पे पूरे परिवार का दारोमदार होता है। अगर वही समझदार शिक्षित नहीं होगी तो वो अपने आगे आने वाली पीढ़ी को क्या समझदार बनाएगी, क्या शिक्षित करेगी। लेखक पिछड़ी विचारधारा वाले विद्वानों से कहते हैं कि अब उन्हें अपनी पुरानी मान्यताओं में बदलाव लाना चाहिए। जो लोग स्त्रियों को शिक्षित करने के लिए पुराणों के हवाले मांगते हैं, उन्हें श्रीमद् भागवत दशम स्कंद के उत्तरार्ध का तिरपनवां अध्याय पढ़ना चाहिए, जिसमें रुक्मणी हरण की कथा है। उसमें रुक्मणी ने एक लंबा चौड़ा पत्र लिखकर श्री कृष्ण को भेजा था, जो प्राकृत में नहीं था।
वे सीता, शकुंतला आदि के प्रसंगों का उदाहरण देते हैं जो उन्होंने अपने पतियों से कहे थे। तो उन्होंने बोला पिछड़े समय में ठीक है, जो लोगों की विचारधारा थी कि स्त्रियों को नहीं पढ़ना चाहिए, तो अब वो पुरानी मान्यताओं को बदलने के, भाई समय के साथ बदलाव, परिवर्तन प्रकृति का नियम है। पिछले समय नहीं था, ठीक है, स्त्रियां नहीं पढ़ी, लेकिन बदलाव आज के समय की मांग है, स्त्रियों को पढ़ना चाहिए। अब इसी तरह स्त्रियों को शिक्षित करने के हवाले से वो पुराणों के भी एग्जाम्पल देना शुरू करते हैं। वो क्या बताते हैं, दसम स्कंध यानी श्रीमद दसम स्कंध के उत्तरार्ध के तिरपनवें अध्याय में वो कहते हैं कि पढ़िए, जब रुक्मणी का अपहरण हो गया, ठीक है, तो उन्होंने अपने पति श्री कृष्ण को एक पत्र लिखा। वो पत्र जो है प्राकृत भाषा में नहीं था, तो ये बताता है कि वो पढ़ी लिखी थी। साथ ही सीता जी के उदाहरण, जो सीता जी ने और शकुंतला ने अपने पतियों से जो संवाद कहे, यानी सीता जी पर जब लांछन लगाया गया, उनको जो है वहां से अयोध्या से निकाल दिया गया और वो वापस जब मिली तो उन्होंने अपने पति से जो वार्तालाप किया, राम जी से, वो शकुंतला ने दुष्यंत से जो वार्तालाप किया, वो सभी उदाहरण ये बताते हैं कि स्त्रियां अनपढ़ नहीं थी। माना वो प्राकृत भाषा में है, उन्होंने जो बोला वो प्राकृत भाषा में लिखित है, लेकिन जो संवाद, जो तर्क बोले गए वो ये चीज बताते हैं कि वो अनपढ़ नहीं थी। लेखक कहते हैं अनर्थ कभी नहीं पढ़ाना चाहिए, पढ़ना चाहिए, यानी कि हमारे जो बोलते हैं जो लोग जिन्होंने लिखा है कि पहले स्त्रियां अशिक्षित होती थी तो ये अनर्थ है, तो हमें ये चीजें नहीं पढ़नी चाहिए। भाई शिक्षा हुई तो कैसे हम नहीं मान सकते कि दोनों को बराबरी में नहीं मिली होगी? जाहिर है दोनों को बराबरी में मिली होगी, स्त्री को भी पुरुष को भी। शिक्षा बहुत व्यापक शब्द है, पढ़ना उसी के अंतर्गत आता है। आज की मांग है कि हम इन पिछड़ी मानसिकता की बातों को निकालकर सबको शिक्षित करने का प्रयास करें। प्राचीन मान्यताओं को आधार बनाकर स्त्रियों को शिक्षा से वंचित करना अनर्थ है। तो मतलब अब समय बदल चुका है। अगर लोग बोले कि प्राचीन समय से स्त्रियों को नहीं पढ़ाया जाता था, अब भी हम नहीं पढ़ाएंगे, तो ये गलत है। पहले का समय और था, आज का समय और है। चीजें बहुत हद तक बदल चुकी हैं सारी चीजें। तो इन पुराणों माध्यमों का तर्क देकर आप अगर स्त्री शिक्षा के विरोधी बनते हैं तो ये गलत है। स्त्री शिक्षा को, स्त्रियों को शिक्षा का पूर्ण अधिकार है और उन्हें शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए। तो इस तरीके से इस पूरे पार्ट में स्त्री शिक्षा के जो पौराणिक तथ्य दिए गए हैं उनसे लेकर ऐतिहासिक तथ्यों सभी के तर्क वितर्क के साथ लेखक ने हमारे सामने ये रखा है कि स्त्री शिक्षा का जो लोग खंडन करते हैं कि नहीं करना चाहिए, ये बहुत हद तक गलत है। स्त्री पहले भी पढ़ी लिखी थी, मध्यकाल में भी पढ़ी रही और वर्तमान में भी उसे पढ़ने का पूर्ण अधिकार है। तो ये पूरे पार्ट में उन्होंने हमें लेखक ने समझाया था। अब इसी पार्ट पे आधारित प्रश्न को देखते हैं।
प्रश्न संख्या एक है, प्राचीन भारत में किन्हीं दो विशुद्धि स्त्रियों के नामोल्लेख करते हुए यह बताइए कि उस समय स्त्रियों को कौन कौन सी कलाएं सीखने की अनुमति थी। तो दो स्त्रियों के नाम उन्होंने हमको बताए थे, एक विद्या थी और एक शीला थी, जो बहुत ही विशुद्धि स्त्रियां थी। और क्या कहते हैं, इसके अलावा उन्हें नाचने, गाने, फूल चुनने और बहुत तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रमों की छूट थी। क्या है, प्राचीन काल में दो विदुषी स्त्रियां शीला और विद्या हैं, जिन्हें बड़े बड़े पुरुष कवियों से आदर मिला है। सा, सारंगधर पद्धति में उनकी कविता के नमूने हैं। उस काल में कुमारी लड़कियों को चित्र बनाने, नाचने, गाने बजाने, फूल चुनने, हार गूंथने, पैर मल, पैर मलने जैसी अनेक कलाएं सीखने की अनुमति थी। बहुत सारी चीजें वो लोग सीखती थी। प्रश्न संख्या दो है, स्त्री शिक्षा विरोधी के लिए पढ़ना कालकूट क्यों समझते थे? यानी कि स्त्री की स्त्री शिक्षा के लोग जो लोग विरोधी थे, जिनका मानना था कि स्त्री को शिक्षित नहीं होना चाहिए, उन्हें स्त्री का शिक्षा पढ़ जाना कालकूट क्यों लगता था? तो यहाँ पर क्या दिया है, स्त्री शिक्षा विरोधी कभी नहीं चाहते कि स्त्रियां पढ़ लिख कर आगे बढ़ें। उन्हें यह भय सताता था कि इससे वे यानी कि पुरुष स्त्रियों का शोषण नहीं कर पाएंगे, उनके सत्य असत्य की चुनौती मिलनी शुरू हो जाएगी, वे अपने अभिमान पर इस तरह की चोट सहन नहीं कर सकते। अत्रि ऋषि की पत्नी द्वारा पत्नी धर्म पर घंटों व्याख्यान देना, गार्गी द्वारा ब्रह्मवादियों को हराना, मंडन मिश्र की सहधर्मी द्वारा शंकराचार्य के छक्के चुड़ाने को आश्चर्यजनक और पाप समझते थे। इसीलिए उनकी दृष्टि में स्त्रियों को पढ़ना कालकूट जैसा, यानी कालकूट मतलब महापाप। तो यहाँ पर वो बताते हैं कि अगर स्त्रियां पढ़ जाएंगी, पढ़ी लिखी हो जाएंगी, तो वो स्त्री यानी वो यानी कि पुरुष जो हैं वो स्त्रियों पर अपना शासन नहीं कर पाएंगे। स्त्रियों पुरुषों के सत्य असत्य पे वो चुनौतियां देने लगेंगी, क्योंकि उनको समझ आ जाएगी भाई ये सही है ये गलत है, वो चुनौतियां देने लगेंगी। तो इसलिए वो कब उनको ये जब चोट लगेगी, भाई पुरुषों का अभिमान बहुत होता है, तो उन पे जब ये चोट लगेगी कि भाई आप कर रहे हो जो वो गलत है, तो ये चोट वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। इसीलिए वो स्त्री शिक्षा का विरोध करते थे। इसके लिए उन्होंने कई उदाहरण भी दिए, जैसे उदाहरण उन्होंने दिया अत्रि ऋषि की पत्नी का, गार्गी का दिया, उन्होंने मंडन ऋषि मंडन ऋषि की पत्नी का उदाहरण दिया कि किस तरह इन लोगों ने शास्त्रार्थ में जो है बड़े बड़े ब्राह्मणों को पराजित किया। तो इसलिए उनको ये डर सताता था कि अगर स्त्री पढ़ जाएगी तो कहीं ना कहीं हमारी सत्ता खतरे में आ जाएगी, तो इसीलिए वो स्त्री शिक्षा को महापाप मानते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने स्त्री शिक्षा विरोधी को किस संदर्भ में दस, दसम स्कंध के तिरपवां अध्याय पढ़ने का आग्रह किया है? तो उन्होंने क्यों ये अध्याय पढ़ने के लिए बोला? जो लोग ये मानते हैं कि स्त्री शिक्षित नहीं थी, तो उन्होंने ये बताया कि दसम इस, जो स्कंध है उसका जो तिरपवां अध्याय है उसमें रुक्मणी हरण होने के बाद रुक्मणी ने श्री कृष्ण यानी अपने पति को जो पत्र लिखा वो ये बताता है कि स्त्रियां पढ़ी लिखी थी, इसलिए उन्होंने ये बोला है कि आप इस अध्याय को पढ़िए। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने स्त्री शिक्षा विरोधियों को इस संदर्भ में दसम स्कंध का तिरपवां अध्याय पढ़ने का आग्रह किया है, जिससे यह जान सकें कि पुराने जमाने में सभी स्त्रियां अनपढ़ नहीं होती थी और उस समय भी उन्हें पढ़ने की इजाजत थी। <coughs> सॉरी, वे क्षण भर के लिए भी अपने मन में यह बात ना ला सके कि उस जमाने में स्त्रियों को पढ़ा पढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं समझी जाती थी। तो ये उदाहरण देकर वो समझाना चाहते हैं कि ये ना समझे कि पुराने समय में सभी स्त्रियां अनपढ़ होती थी तो अभी भी ना, और हम अभी भी नहीं पढ़ाएंगे। तो ये मानिए कि पहले स्त्रियां पढ़ी लिखी होती थी, सभी अनपढ़ नहीं होती थी। ये चीज उन्होंने इस अध्याय को पढ़ने के माध्यम से स्पष्ट करने की बात कही है। प्रश्न संख्या चार है, लेखक ने स्त्री शिक्षा के समर्थन में किया पौराणिक ग्रंथ का उल्लेख उल्लेख किया है, उसका कथ्य संक्षेप में लिखिए। मतलब वही वाला अध्याय जो दशम स्कंद के तिरपनवें अध्याय पढ़ने की जो पौराणिक कथा उन्होंने बताई है उसी का उल्लेख आपको यहाँ पर करना है। क्या है, लेखक ने स्त्री शिक्षा के समर्थन में तर्क प्रस्तुत करते हुए श्रीमद् भागवत नामक पौराणिक ग्रंथ इस दसम स्कंध के उत्तरार्ध का तिरपवां अध्याय का उल्लेख किया, जिसमें रुक्मणी हरण की कथा लिखी है। इसका कथ्य यह है कि रुक्मणी ने एकांत में एक लंबा चौड़ा खत लिखकर ब्राह्मण के हाथों श्री कृष्ण को भिजवाया था। उस ग्रंथ में रुक्मणी की विद्वता अपने पढ़े लिखे होने का उल्लेख मिलता है कि किस तरीके से उन्होंने काफी लंबा चौड़ा खत लिखकर एक ब्राह्मण के हाथों अपने पति को भिजवाया था। पूरी हरण कथा लिखी थी, रुक्मणी हरण कथा पूरी उसमें उन्होंने लिखी थी कि किस तरीके से हरण हुआ उनका। तो ये बताता है कि स्त्री जो है वो शिक्षित थी। तो यहां पर स्त्री शिक्षा का खंडन करने वालों को प्राचीन और पौराणिक ऐतिहासिक जो वो तर्क यहाँ पर लेखक ने प्रस्तुत किए, इस पाठ के माध्यम से हमने आपके सामने प्रस्तुत किया। साथ ही पूरा पाठ हमने आपको अच्छे से समझा दिया कि इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स थे क्या आपके सामने आ सकते हैं, कैसे कैसे पूछा जा सकता है आपसे। आप सभी को ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ चुका होगा। तो ध्यान रखिएगा, जब भी आप रिवाइज करो पहले डिटेल एक्सप्लेनेशन जरूर देख लीजिएगा, तभी ये रिवीजन आपको क्लियर अप हो पाएगा।
तो ये जो one shot revision है ना हमारे, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए one shot revision आ रहे हैं। तो अब इन वन शॉट को हम देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको सिंपल क्रोम पे जाना है, Magnet Brains टाइप करेंगे, आप ऐप के थ्रू भी एंटर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जैसे ही आएंगे Magnet Brains पे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर नीचे की साइड में CBSE English medium लिखा होगा। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, देखिए one shot revision. आप इस one shot revision को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें one shot revision अवेलेबल है। आप देख रहे हो seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. तो अब आपको अपनी क्लास देखनी है, आपकी क्लास क्या है, 10th। यहाँ पे वॉच now लिखा है ना, बस आपको ये वॉच now click करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने class 10th के one shot revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। देखेंगे आप इसमें ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, physics, chemistry, bio, maths, information technology, history, civics, geography, economics, English, English, Hindi, Sanskrit, Sanskrit. तो देखिए सभी कुछ दिया है। तो आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। मान लीजिए आप सपोज आपको हिंदी में ही देखना, तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे Hindi full chapter one shot revision आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, बुक वाइज आपकी बुक्स है ना कई सारी, तो आपकी बुक्स आ जाएंगी। फिर बुक के बाद ही आपका क्या हो जाएगा, उसमें आगे आप उसको क्लिक करोगे तो आपके चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर देखने हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना क्या, आपको सिर्फ अपना ये वीडियो देखना है, रिवीजन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई एग्जाम आने वाले हैं, टेस्ट होने वाले हैं, तो रिवीजन हो जाएगा हमारा। रिवीजन जैसे ही कंप्लीट आपका हो जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि कहीं पर भी आपका टेस्ट या एग्जाम हो आप इसे फटाफट दे सकते हैं। हमारा चैनल बहुत कोशिश करता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा ना हो, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। इसके लिए हम आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लेते हैं। साथ ही यहाँ जितना भी कंटेंट है ये टोटली अरेंज्ड है, यानी कि आप देखेंगे class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा आपको इधर उधर खोजना नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.